नमस्कार आप सभी का RAJASTHAN CLASSES के इस यूट्यूब मंच पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल वनपाल वन रक्षक पीटीटी या फिर बीएसटीसी एग्जाम्स के लिए। राजस्थान GK हम डेली रात को 9 बजे पढ़ते हैं। आज थोड़ा सा लेट जरूर हूँ, उसके लिए माफी चाहता हूँ वैसे तो दोस्तों आज ऐसे प्रश्न पढ़ेंगे जो एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, आने की संभावना तो प्रबल है ही है, लेकिन यहाँ ये भी बात करूंगा आपके लिए कि पूछे गए क्वेश्चन है तो आपके लिए दुगुनी आ, मतलब एक चांसेस बन जाते हैं कि हाँ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। तो प्यारे दोस्तों शुरू से लेकर एंड तक आपको जुड़े रहना है। 20 क्वेश्चन में आपको चैलेंज देता हूँ, मतलब कि 40 क्वेश्चन दूंगा आज और 20 का आपको चैलेंज देता हूँ कि आप सही करके बताइए, है ना। वैसे इतने हार्ड क्वेश्चन नहीं है, आप बस लास्ट तक जुड़े रह के बड़ा आनंद ले सकते हैं आज की क्लास का। पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आता है और मैं ज़्यादा वेस्ट नहीं करूंगा आपका टाइम, है ना। और हाँ, अंत तक जुड़े जरूर रहना है, एंड तक आपको हमारे साथ जुड़े रहना है। बस क्लास 25 से 30 मिनट, 30 भी नहीं जाएगी, 25 के अंदर सीमित करेंगे, मतलब कि क्लास करेंगे। चलो साहब, महाजनपद काल में मत्स्य जनपद की जो राजधानी थी ना वो थी बैराट। दोस्तों कौन सी थी? बैराट थी, मतलब हमारा राइट आंसर हो जाएगा बैराट। बैराट को आप विराटनगर भी बोल सकते हैं, क्या बोलेंगे? विराटनगर, ठीक है। विराटनगर को आप कहाँ पे मतलब इसको पढ़ेंगे? जयपुर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो फिलहाल हमारा राइट आंसर ये ऑप्शन हो जाए, सॉरी बी ऑप्शन हो जाएगा। और ये अपने अलवर के निकट भी पड़ता है और पुरातात्विक स्थल भी कह सकते हैं आप इसे। विराटनगर में बीजक की पहाड़ी, भीम जी की डूंगरी व महादेव जी की डूंगरी आदि स्थानों पर उत्खनन कार्य प्रथम बार किसके द्वारा किया गया? प्यारे साथियों ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। मैंने आपसे बात कई बार करी कि दयाराम साहनी ने सबसे पहले इसका उत्खनन करवाया और अगर पूछा जाए कि कब करवाया तो 1936-37 में इसका उत्खनन करवाया। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। और दोस्तों हाँ, इसके बाद जस्ट पुनः इसका उत्खनन करवाया जाता है उन्नीस सौ बासठ के बाद में, बासठ तिरसठ में I think करवाया गया था। वो करवाया था नील रतन बनर्जी ने और एक साथ में थे इनके दीक्षित साहब थे, तो उन्होंने करवाया। किसने? एक दीक्षित और बनर्जी दोनों ने मिलकर उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में करवाया और 36 में करवाया दयाराम साहनी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर आता है, है ना। राइट आंसर आपको बताना है। बीजक की पहाड़ी से अशोककालीन गोल बौद्ध मंदिर, बौद्ध स्तूप और बौद्ध मठ के अवशेष मिले, कब मिले, कहां पे मिले? बीजक की पहाड़ी, है ना। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा बताइए आपको? सी ऑप्शन हो जाएगा 1999। दोस्तों क्या हो जाएगा? 1999 ईस्वी को लॉक करेंगे। और यहाँ पे जो मिले हैं ना वो कौन से संप्रदाय से संबंधित है? तो हीनयान और महायान संप्रदाय हुए थे बौद्ध में, आप सबको पता है, जो कि तीसरी सॉरी दूसरी के बाद ही हो गए थे, दूसरी संगीति के बाद में। तो ये हीनयान और महायान, जिसमें हीनयान यहाँ की हीनयान के यहाँ पर हमें अवशेष मिले थे। अगला क्वेश्चन है, ह्वेनसांग द्वारा वर्णित 8 बौद्ध मठों में से मठों में से 2 मठ निम्न में से कौन सी पहाड़ी पर स्थित है?
दोस्तों ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया। एग्जामिनर अब क्या करेंगे, बार बार आपको कोई क्वेश्चन पूछ लेना तो अलग अलग टाइप के क्वेश्चन आपको पूछेंगे, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बीजक की पहाड़ी, मतलब डी ऑप्शन को लॉक कर देंगे। अच्छे से करेंगे भैया। अगला क्वेश्चन है, किस पुरातात्विक स्थल की खुदाई से पंचमार्क के सिक्के मिले? पंचमार्क, या फिर आप इसको बोल सकते हैं आहत सिक्के, आहत सिक्के, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों ये जो हमें मिलते हैं ना, ये कहाँ पर मिलते हैं? आपने कहा सर टोंक में मिले थे, टोंक जो कि टोंक के अंदर आता है रेड, ठीक है। बिल्कुल साहब सही पकड़े आप, आपने जो कहा ना वो बिल्कुल बिल्कुल परफेक्ट है और आप गलत कर ही नहीं सकते। प्राचीन काल में निम्न में से किस स्थान को ताम्रवती के नाम से भी जानते थे? ताम्रवती नगरी के नाम से भी प्राचीन काल में इसको जाना जाता था और उसको आप अब धूलकोट के नाम से भी जान सकते हैं प्यारे दोस्तों, और उसको आप आहड़ संस्कृति भी बोल सकते हैं। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? आहड़ हो जाएगा, बी ऑप्शन। अब ये आहड़ कहाँ पे? सर उदयपुर में। चलो साहब इसको बना संस्कृति बोलने में कोई तकलीफ होगी क्या? नहीं सर कोई नहीं होगी, तो चलो बोल लो यार बना संस्कृति भी। अगला क्वेश्चन है, अनाज रखने के बड़े मृदभांड जिन्हें गोरे और बंकोटे कहा जाता है, गोरे वे कोठे भी आप बोल सकते हैं, कोठे कहा जाता है, किस प्राचीन सभ्यता से प्राप्त हुआ? तो हमारा राइट आंसर जो हो जाएगा प्यारे साथियों वो हो जाएगा आहड़। ए ऑप्शन आप सभी का सही उत्तर माना जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, बीजक डूंगरी पर सम्राट अशोक के भाब्रू शिलालेख की खोज किसने की थी? बीजक डूंगरी पर सम्राट अशोक के जो भाब्रू शिलालेख मिला उसकी खोज किसने की थी? तो प्यारे दोस्तों वो खोज की थी कैप्टन बर्ट ने। हमारा राइट आंसर होगा ए ऑप्शन। और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। अगला क्वेश्चन आता है कि भी हड़प्पा संस्कृति, जैसे आप सिंधु सभ्यता भी बोल सकते हैं कि अभिलेख मुख्यतः किस वस्तु पर बने मिले हैं। मतलब जो सिंधु सभ्यता है ना उसके अभिलेख हमें किस वस्तु पर बने मिले? शिलाओं पर नहीं सर, स्तंभों पर भी नहीं, ताम्र पत्रों पर भी नहीं, ये उस समय ये नहीं था, मुहरों पर मिले हमें। मतलब हमें जो मिले वो आप कह सकते हैं मुहर कह सकते हैं, है ना, सील कह सकते हैं वैसे, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों ये आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन आता है आप सभी की स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में से किस इतिहास वेता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी कहा? निम्नांकित में से किस इतिहासवेता ने? तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका दशरथ शर्मा। क्या हो जाएगा? दशरथ शर्मा हो जाएगा राइट आंसर, मतलब सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में युद्ध संग्रहालय की स्थापना अगस्त 2015 में की गई? अगस्त 2015 में की गई। तो आप सभी का राइट आंसर होगा बाड़मेर नहीं होगा, झालावाड़ में भी नहीं होगा, जालोर में भी नहीं होगा, ये की गई अपने जैसलमेर में। अरे भैया कहाँ छुप गए आप? जैसलमेर होगा अपना राइट आंसर। जैसलमेर के 2015 में मतलब जैसलमेर में इसकी स्थापना होती है युद्ध संग्रहालय की, ठीक है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया तभी मैं आपके लिए लेकर आया था। अच्छा, नंबर 12 क्वेश्चन है कि भी डॉक्टर गौरी शंकर हीराचंद ओझा के अनुसार शाकंभरी के चौहानों की जो आरंभिक राजधानी थी ना, वो अपने धौलपुर तो थी नहीं, है ना, मेवाड़ भी नहीं थी, अहिचित्रपुर हो जाएगा, अहिचत्रपुर हो जाएगा। और अहिचत्रपुर जो है ना ये अपने नागौर में स्थित है दोस्तों। ना कहाँ पे? नागौर में। अपना राइट आंसर के को अपन वेलो सी ऑप्शन, ठीक है। समझ गया नहीं थे लोग? हाँ सर समझ तो गया, समझ गया जाने बढ़िया बढ़िया अच्छी बात है, चोखी बात है, और नहीं जाने बचे अपने समझना पड़ती है नहीं। मंडरायल दुर्ग जो है ना ये कौन से जिले में? मंडरायल दुर्ग ये काफ़ी पुराना किला है दोस्तों, है ना। और यहाँ पे हमारा राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन। ये जो दुर्ग है ना दोस्तों एमपी वे राजस्थान की सीमा पर बना हुआ है, मतलब करौली जिले में स्थित है। क्या कहाँ पे? करौली जिले में स्थित है। ये मतलब है ना मध्य का पूर्व मध्यकाल में काफ़ी प्रसिद्ध रहा था ये किला, और करौली के चंबल नदी के I think तट पर ये बना हुआ वैसे लाल पत्थरों का इसमें उपयोग हुआ है वैसे, है ना। तो मैंने ये पढ़ा जरूर था और मैंने आप जो पढ़ा वो आपको बता दिया। राजस्थान का एकमात्र दुर्ग जो निर्माण से लेकर, ध्यान देना जरा, निर्माण से लेकर अब तक अभी मूल स्वरूप में यथावत स्थित है, उस पर कोई पुनर्निर्माण नहीं करवाया गया। तो दोस्तों जब से इस दुर्ग का निर्माण हुआ, शुरुआत में जो लगा वही लगा, उसके बाद एक पत्थर भी नहीं रखा। वो किला है भीलवाड़ा में, ठीक है। कहाँ पर है? भीलवाड़ा में। और उस किले का नाम है बनेड़ा का दुर्ग। कौन सा किला? बनेड़ा का किला। मतलब हमारा राइट आंसर क्या होगा? लो बी ऑप्शन हो जावेगो। अगला क्वेश्चन है कि भी निम्न में से कौन सा गढ़ सुदर्शन गढ़ के नाम से भी जाना जाता है? तारागढ़, जयगढ़ को सुदर्शनगढ़ या सज्जनगढ़ को? देखिए दोस्तों सज्जनगढ़ और तारागढ़ को तो नहीं कहते हैं, तो सर जयगढ़ को नहीं कहते। तो फिर है जो नाहरगढ़ को बोलते हैं भैया, किसको बोलते हैं? नाहरगढ़ को, ठीक है। इनमें से कोई नहीं राइट आंसर होगा आपका। नाहरगढ़ को आप क्या बोलेंगे? नाहरगढ़ को आप बोलेंगे सुदर्शनगढ़ भी बोल सकते हैं, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है नंबर 16 की रियासत काल में राज्य की सुरक्षा हेतु औदक दुर्ग बनाए जाते थे, ये स्थित होते थे औदक दुर्ग। औदक दुर्ग जो है ना दोस्तों ये कहाँ पर स्थित हुआ करते थे? ये जल से घिरे हुए, जल से घिरे होते थे, तो इसको आप जल दुर्ग भी बोल सकते हैं या फिर आप औदक दुर्ग भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो अपना राइट आंसर जैसे भैंसरोड गढ़ है, जैसे गागरोन दुर्ग है, जैसे मनोहर थाना है, ये सारे जल दुर्ग है। अगला क्वेश्चन नंबर 17 आप सभी के स्क्रीन पर आता है कि भाई चंबल नदी के किनारे निर्मित उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमाओं से घिरा ऐतिहासिक महत्व का जो दुर्ग है वो कौन सा दुर्ग है? भरतपुर का किला है या शेरगढ़ का किला जिसे आप कोशवर्धन कहते हैं जो अपने बारह में वो है क्या, या फिर जो दौसा का किला या शाहबाद का किला, ये भी अपने शाहबाद का भी बारह में ही है, भरतपुर का किला तो भरतपुर में ही है वैसे, ठीक है। तो अपना राइट आंसर का ही वेला आप सब लोगों का ही वेला ध्यान है आपने सर, मन तो कौन ध्यान, तो ध्यान नहीं है, नहीं तो ध्यान रखो साहब। और जो शेरगढ़ किलो यानी सॉरी बारह कहीं धौलपुर में नहीं है कटिया, और धौलपुर में शेरगढ़ किलो यानी और कोशवर्धन और धौलपुर में, मतलब आप कह सको कि और यानी अपने उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बीच में है, ठीक है। तो एक ज़रूर आपका शेरगढ़ में है, लेकिन ये शेरगढ़ का किला, ये कोशवर्धन किला, ये अलग है, ठीक है, धौलपुर वाला। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निम्नांकित में से किस दुर्ग को यूनेस्को ने विरासत दुर्ग घोषित नहीं किया? जैसलमेर को कर रखा है, आमेर को भी कर रखा है, गागरोन को भी कर रखा है, मांडलगढ़ को नहीं किया, कुंभलगढ़ को भी कर रखा है, ठीक है, और अपने उसको रणथंभौर को भी कर रखा है, है ना, और, और किसको, और किसको सर? देखो जैसलमेर, आमेर, गागरोन, रणथंभौर, कुंभलगढ़। अब मैं आपके लिए एक छोड़ देता हूँ छठवां दुर्ग, जो कि ये सारे के सारे 2013 में ऐड होते हैं, कुल छः किले ऐड होते हैं। छठवां दुर्ग मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, वो कौन सा दुर्ग था जो छठवां था? घूंघट, गुंगड़ी, बांद्रा व इमली क्या है दोस्तों? ये क्या है? घूंघट है, गुगड़ी है, बांद्रा है, इमली है, ये क्या है? ये क्वेश्चन आपके लिए नए टाइप करके लेकर आया हूँ मैं, मैंने आज ये टाइप करवाए आपके लिए क्वेश्चन, ठीक है। तो ज़रूर आप लोग इसका आंसर करेंगे और अंत तक जुड़े रहेंगे हमारे साथ। तारागढ़ अजमेर की प्राचीर की विशाल बुर्जों के नाम है। घूंघट क्या है? बुर्ज नाम है, गुगड़ी भी बुर्ज का नाम है, और बांद्रा और इमली ये सारे बुर्ज के नाम है, लेकिन किसके? तारागढ़ अजमेर वाले किले की। हर्ष के समय भारत की यात्रा पर आए चीनी यात्री हेनसांग ने भीनमाल को क्या कहा था? हर्ष के समय, हर्षवर्धन, हर्षवर्धन के समय भारत की यात्रा पर आया था चीनी यात्री जिसका नाम था, क्या था आपको पता है सर? यात्री का नाम था हेनसांग, और हेनसांग ने भीनमाल की यात्रा भी की थी। करोड़पतियों की नगरी बोला था और पीलो मिलो भी बोला था, पीलो मोलो, ठीक है। तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन हुए। अगला क्वेश्चन है, कर्नल जेम्स टॉड ने निम्न में से किस युद्ध को मेवाड़ के इतिहास का मैराथन कहा था? कर्नल जेम्स टॉड ने किस युद्ध को मेवाड़ के इतिहास का मैराथन, तो मेवाड़ के इतिहास का मैराथन कहा था। हल्दी घाटी के युद्ध को क्या कहा था आपको पता है? मेवाड़ का थर्मोपोली, यही कहा था ना। याद करो भैया वो दिन 1576 का 18 जून, या फिर आप 21 जून भी याद रखेंगे, दोनों दिन याद रखेंगे यार, क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। तो देखिए मेवाड़ के इतिहास का मैराथन जो है ना, ये इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि ये कहा गया था दिवेर के युद्ध को। किस युद्ध को? दिवेर के युद्ध को, ठीक है। और दिवेर का युद्ध की बात करें 1582 में हुआ था। अगला क्वेश्चन आता है कि निम्न में से असुमेलित आपको बताना है। असुमेलित काकोड़ दुर्ग की बात करें तो दोस्तों काकोड़ दुर्ग है ना, वो अपना कहाँ पर है? सोडलगढ़ दुर्ग कहाँ पे है? गुमट का दुर्ग कहाँ पे? इंदौर का किला कहाँ पर है? वैसे अगर देखा जाए तो हमारा राइट आंसर जो है असुमेलित पूछा जा रहा है आपसे। तो गुमट का दुर्ग आपको पता है कहाँ पे है? दौसा में नहीं है। देखिए काकोड़ दुर्ग टोंक जिले में सही है आपका काकोड़, ठीक है। सोडलगढ़ दुर्ग गंगानगर में बिल्कुल सही है। क्वेश्चन आपके लिए न्यू है दोस्तों, जरा थोड़ा सा विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा आप। इंदौर का किला आपका अलवर जिले में जरूर है, तो आप कहेंगे सर इंदौर तो एमपी में, अरे है, लेकिन आपका यहाँ पे किला जरूर है। ये गुम्मट का दुर्ग दौसा में नहीं है, ये कहाँ पे, ये अपने धौलपुर में। तो प्यारे साथियों राइट आंसर हम करेंगे सी ऑप्शन को। अगला क्वेश्चन आएगा, अकबर द्वारा महाराणा प्रताप से बातचीत हेतु भेजे गए दूतों का सही क्रम छांटिए। सर उस समय हम दरबार में नहीं थे। अरे दरबार में नहीं था तो कहीं को नहीं, एक सेकंड, हाँ हम्म दरबार में नहीं होता तो कहीं कौन थे, अपने आंसर दे दो बने, है नहीं, दरबार में तो परा मेल उन्होंने, है नहीं। हाँ चलो सबसे पहले जे, चलो मैं आपके लिए लिख देता हूँ जमा बांटो। मैंने आपको ट्रिक कई बार बता दी और आप भी याद रख रहे होंगे। वैसे जलाल खान, माँ मान सिंह, भा भगवंत सिंह और भ टो मतलब टोडरमल, बस इतना सा है। अगला क्वेश्चन है, मुगल विरोधी कार्यवाही की दृष्टि से महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक जो माना जाता है वो किसको माना जाता है? पथ प्रदर्शक, प्रदर्शक ऐसे लिखा जाएगा ना, पथ प्रदर्शक है ना। चलिए तो यहाँ पे अपना राइट आंसर हो जाएगा चंद्रसेन, मतलब A option, A A option. Chandrasen कहाँ के थे? मारवाड़ के। अच्छा इनको मारवाड़ का प्रताप भी तो बोलते हैं ना चंद्रसेन को, सर बोलते हैं। चलो हरमाड़ा का युद्ध कहाँ पर हुआ बताइए दोस्तों? हरमाड़ा का युद्ध हुआ ना, ये कहाँ पर हुआ? शेर शाह एवं हुमायूं के मध्य, शेर शाह एवं उदय सिंह के मध्य, मालदेव एवं मिर्जा हैदर के मध्य, या उनमें से कोई नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बिल्कुल ईजी सा है। हरमाड़ा का युद्ध है ना, मैं आपको बताऊं, शेरशाह, आप है ना इसमें सही उत्तर मान सकते हैं, शेरशाह और उदय सिंह के मध्य मान सकते हैं बिल्कुल, क्योंकि मैं आपको बता देता हूं कि शेरशाह का सेनापति था, वैसे शेरशाह खुद तो लड़ने नहीं आया था, शेरशाह का सेनापति था जिसका नाम था दोस्तों हाजी खान, ठीक है, क्या नाम था? हाजी खान। हाजी खान और उदय सिंह के मध्य ये युद्ध लड़ा गया था, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप इसको बी ऑप्शन को कर सकते हैं, क्योंकि आखिर जो सेनापति था ना वो था तो शेरशाह का ही था ना, है ना, शेरशाह का ही तो था ना सेनापति भी तो। चलिए तो याद याद रखना पंद्रह सौ सत्तावन में ये हुआ था और हरमाड़ा का युद्ध जिसमें हाजी खान जीत भी गया था। अगला क्वेश्चन है, शेख सलीम चिश्ती की किन के शिष्य थे? चलो बता दो, मैं तो यही पढ़ रहा था कि दरगाह कहाँ पर है, है ना। दरगाह तो वैसे अजमेर में आप सबको पता ही है, लेकिन यहाँ पे कि शेख सलीम चिश्ती किसके, किन के शिष्य थे?
सॉरी सलीम चिश्ती की दरगाह थोड़ी है यहाँ पे, मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है अजमेर में तो, है ना। हमारा राइट आंसर वैसे हो जाएगा बी ऑप्शन, नरहड़ के पीर, है ना। शेख सलीम चिश्ती किसके शिष्य थे? तो नरहड़ के पीर के शिष्य थे, जिनका नाम है हजरत शक्करबार, ठीक है। इनकी दरगाह हजरत शक्करबार की दरगाह कहाँ पे है? चिड़ावा में। चिड़ावा कहाँ पर है? झुंझुनू में। ध्यान रखिए, अगला क्वेश्चन है, जरा ध्यान दीजिएगा। वह दुर्ग राजस्थान में चित्तौड़गढ़ के दुर्ग के बाद सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है, मतलब कि रहने लायक है, ठहरने लायक है, या फिर आप कह सकते हो यहाँ पे निवास भी करते हैं, रेजिडेंशियल रेजी रेजिडेंस भी है ना। तो हमारा राइट आंसर होगा सोनार किला। ये कौन सा जैसलमेर वाला है क्या? हाँ जी, जैसलमेर वाला है। अगला क्वेश्चन है, गुदड़ संप्रदाय किससे संबंधित है दोस्तों? गुदड़ संप्रदाय जो है ये किससे संबंधित है? संत दास जी से या संत राजा राम जी से, संत नवल दास जी से या संत श्री प्राणनाथ जी से? तो प्यारे दोस्तों संत दास जी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। संत दास जी आप सभी का मैंने बोला ना राइट आंसर हो जाएगा। फिर आगे बढ़े जी सर। अच्छा एक बात बताओ मुझे, गुदड़ा संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ पर है? सर दांतड़ा में है। दांतड़ा कहाँ पे है सर? भीलवाड़ा में है। भीलवाड़ा मिल गी रे बंसल में मिल गी रे, वो गाना है ना। तो भाई ये संत समागम में ये गाने याद नहीं करते सर, आप ही ने किया। हाँ वो तो खैर है ही है, पर कोई ना, मैंने आपको याद दिलाने के लिए बस आप ऐसे याद रख पाएंगे कि दांतड़ा भीलवाड़ा में है और संत दास जी जो कि गुदड़ संप्रदाय से संबंधित है, भीलवाड़ा में स्थित है। ओके, बस इतना याद रखना है, बाकी गाना वाना याद रख के क्या कहाँ जाओगे यार, कुछ याद नहीं करना, बस आपको तो ये क्वेश्चन आंसर याद रखना है। चलो आ, हाँ ये जो है ना ये गाना है ना, इस हिसाब से आप भीलवाड़ा जाओ ही मत, बस भीलवाड़ा स्टेशन तो जाओ ही मत, आपको पढ़ाई करनी है पहले, कहीं किसी से नहीं मिलना है ना। नवल संप्रदाय के प्रवर्तक नवल दास जी किस जिले के निवासी थे, बता दीजिएगा। नवल दास जी जी नवल दास जी किस जिले के निवासी थे सर? जोधपुर कहते हैं ना, अरे ना बिल्कुल ना, नागौर कहते हैं। कहाँ के? नागौर के, मतलब डी ऑप्शन है ना। दाऊदी बोरा संप्रदाय के आराध्य पीर जो थे ना वो कौन थे? दाऊदी बोरा संप्रदाय के आराध्य पीर जो थे ना, दाऊदी बोरा संप्रदाय के आराध्य पीर जो थे वो थे पीर फखरुद्दीन। गलियाकोट में इनका उर्स पड़ता है दोस्तों। डूंगरपुर में है गलियाकोट, कहाँ पे? डूंगरपुर में, यहाँ पे उर्स भी पड़ता है, ठीक है, प्रमुख धार्मिक स्थल भी है। और गलियाकोट अपने खिलौनों के लिए भी प्रसिद्ध है, आपको याद हो तो ये ऑप्शन आपका यहाँ पे होगा। किस दुर्ग को राजस्थान का वेल्लोर भी कहा जाता है, बता दीजिएगा। कौन से दुर्ग को राजस्थान का वेल्लोर भी कहा जाता है? राजस्थान का वेल्लोर भी कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे चौमुहागढ़ ये अपने जयपुर में वैसे नहीं होगा, सोनारगढ़ अपने जैसलमेर में नहीं होगा, भैंसरोडगढ़ को आप लॉक करेंगे और भैंसरोडगढ़ अपने कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में। अच्छा, धाराधारगढ़ दोस्तों किला कौन सा है? चौमू के किले को ही तो नहीं कहते धाराधारगढ़। हाँ, लेकिन यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे थोड़ा सा भैंसरोडगढ़ का सी ऑप्शन को आप लोग लॉक करेंगे। कर्नल जेम्स टॉड ने इसको जो है एक नया ही नाम दिया था, अभेद्य दुर्ग। अभेद्य दुर्ग इसको कहा था कर्नल जेम्स टॉड ने दोस्तों, ध्यान रखना। और ये जो है ना अपने चंबल और बामनी दोनों नदियों के तट पर बना हुआ है और कहाँ पे? चित्तौड़गढ़ में है। अगला क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, जल्दी से जवाब बनेगा। अलखिया संप्रदाय के प्रवर्तक जिनका नाम है स्वामी लालगिरी। अलखिया संप्रदाय के प्रवर्तक स्वामी लालगिरी का जन्म किस जिले में हुआ था? बूंदी जिले में नहीं सर, करौली जिले में नहीं सर, तो सीकर में तो हुआ होगा ना? नहीं सर, नहीं हुआ तो चूरू में सर। अब इसको तो करना ही पड़ेगा, इसके बिना तो मामला बैठेगा ही नहीं है। अच्छा चलो भैया, इनका जन्म अलखिया संप्रदाय के प्रवर्तक कौन हुए? लालगिरी। अलखिया संप्रदाय लालगिरी, याद रखेंगे, अलखिया ल और लाल, ल लाल, ठीक है, ऐसे चूरू में इनका जन्म होता है और इनकी प्रमुख पीठ है बीकानेर में। तो चूरू बीकानेर तो एक ही जैसा आड़े पहाड़ी जे जने जो को यो ज़्यादा दूरी कौन देखी के ठीक है मामलो सेट हो जी जने जो को यो आप रिपीट कट बना दी, बीकानेर में बना दी, ठीक है साहब। नंबर थर्टी थ्री है कि किस सूफी संत ने नागौर के पास सुवाल गांव में अपना केंद्र बनाकर शांतिपूर्वक प्रचार किया? ये आपसे पूछा जा रहा है। आ, सूफी संत की बात कर रहे हैं, नागौर के पास में सुवाल गांव की बात कर रहे हैं, ठीक है, सुवाल गांव। शेख अमूमिदु हमीमुद्दीन हो जाएगा, हमीदुद्दीन सॉरी, शेख हमीदुद्दीन हो जाएगा और डी ऑप्शन होगा लॉक आपका, ठीक है। नागौर के समय की बात, नागौर की बात है और दिल्ली में सल्तनत काल की बात है। वैसे उस समय सल्तनत काल हुआ करता था। जाम्भोजी जहाँ प्रवचन करते थे वह कहाँ क्या कहलाता था? जाम्भोजी जहाँ पर प्रवचन दिया करते थे ना, वहाँ पे क्या कहलाता था? शब्द, वाणी, शील या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सथारी कहलाता था। क्या? सथारी। उक्त में से कोई नहीं, फिलहाल हमारा लॉक हो जाएगा सथारी, ठीक है, डी ऑप्शन होगा। अलख स्तुति प्रकाश के संप्रदाय का प्रमुख ग्रंथ है। अलख, अलख स्तुति प्रकाश किस संप्रदाय का प्रमुख ग्रंथ है? राजा राम संप्रदाय का या नवल संप्रदाय का या गुदड़ संप्रदाय का या फिर अलखिया संप्रदाय का? तो दोस्तों अलख स्तुति प्रकाश जो है ना ये अलखिया संप्रदाय का है। हमारा राइट आंसर जो होगा ना वो हो जाएगा डी ऑप्शन। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे बढ़ते हैं। नंबर थर्टी सिक्स आप सभी की स्क्रीन पर आता है। परनामी संप्रदाय के प्रवर्तक श्री प्राणनाथ जी, श्री प्राणनाथ जी जो है ना दोस्तों, प्राणनाथ जी ये कौन से संप्रदाय से संबंधित है? प्राणनाथ जी परनामी संप्रदाय से संबंधित है। और ये कहाँ के रहने वाले थे? गुजरात के रहने वाले थे। ठीक है, गुजरात में जामनगर है ना, जामनगर वहाँ के थे, जामनगर के। और दोस्तों इन्होंने भगवान कृष्ण को ही पूजा, वे कृष्ण को आराध्य देव मानते थे अपना। ठीक है, और इनका मूल दर्शन भी मतलब कृष्ण भगवान को प्रणाम करना ही हुआ करता था। नंबर 37 आप सभी की स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से किस सूफी संत ने अपने जीवन काल में सात सुल्तानों का शासनकाल देखा था? वो सुल्तान कौन थे? सॉरी, सूफी संत कौन थे? सात सुल्तान थे और सुल्तानों से सात सुल्तानों में वैसे आपका राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, निजामुद्दीन औलिया। और वैसे जो है ना गयासुद्दीन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक और निजामुद्दीन औलिया के कभी बनी ही नहीं थी, ऐसा कहा जाता है वैसे। और वैसे ये भी कहा जाता है कि निजा निजामुद्दीन औलिया को गयासुद्दीन तुगलक जब बाहर गया हुआ था, मतलब राज्य से, मतलब राज्य का मतलब दिल्ली से जब बाहर गया हुआ था और जब ये वापस वहाँ से आ रहा था तो गयासुद्दीन तुगलक ने कहा था किसको? निजामुद्दीन औलिया को, कि जब तक मैं दिल्ली पहुंचूं तब तक निजामुद्दीन औलिया आप दिल्ली छोड़ देना। लेकिन उस समय इनका प्रत्युत्तर क्या गया था औलिया का, निजामुद्दीन औलिया का प्रत्युत्तर गया था कि हुजूर दिल्ली अभी दूर है। जो आपने वर्ड कभी सुना होगा तो ये निजामुद्दीन औलिया ने ही कहा था और इसको कहा था गयासुद्दीन तुगलक को। ठीक है, और ऐसा कहा जाता है कि गयासुद्दीन तुगलक दिल्ली पहुंचा ही नहीं था, उससे पहले ही उसकी डेथ हो गई थी। तो चलिए दोस्तों ये स्टोरी अपन कभी बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। हाँ, उसमें ऐसा भी है कि हुजूर दिल्ली दूरस्थ, दूर अस्त, हुजूर दिल्ली दूरस्थ, ये ऐसा उन्होंने पैगाम भेजा था। तो इसका मतलब यही था हुजूर दिल्ली अभी दूर है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, सन्यासियों के सुल्तान के उपनाम से किन्हें जाना जाता है? सन्यासियों के उपनाम से किन्हें जाना जाता है? तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन, हमीमुद्दीन नागौरी को। और दोस्तों अतारकिन का दरवाज़ा अपने राजस्थान में, अतारकिन का दरवाज़ा राजस्थान में नागौर में बना हुआ है और आ, मेरे ख्याल से मोहम्मद बिन तुगलक ने बनाया था उसको। ठीक है, तो ध्यान रखना प्यारे साथियों, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था ये। राजस्थान का वह कौन सा संत है जिसने फतेहपुर सीकरी में अकबर से भेंट की थी?
फतेहपुर सीकरी कहाँ पर है सर? यूपी में। चलो फतेहपुर सीकरी, ठीक है। और ये मतलब कि वहाँ पर आप कह सकते हो, हम्म, पंच मंजिला भी है वैसे वहाँ पे, ठीक है। इबादत खाना भी है वहाँ पर वैसे। वहाँ पर आपका उसका क्या नाम है, खैर आएगा याद तब बताऊंगा। राजस्थान का वह कौन सा संत जिसने फतेहपुर सीकरी में अकबर से भेंट की? तो वो थे अपने रामचरण जी नहीं थे, जसनाथ जी भी नहीं थे, मीराबाई भी नहीं थे, तो वो थे दादू दयाल जी, दादू दयाल जी, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आज का, और हमारे टाइम हो गया है लगभग 25 मिनट। उम्मीद करता हूँ आपको क्लास बड़ी शानदार, जानदार और हिट लगी होगी, है ना। लगी होगी तो शेयर करना बनता है यारों। अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किस सूफी सिलसिले से संबंध रखते थे? तो वे रखते थे अपने चिश्ती होगा, है ना। तो मैंने बोल ही दिया पहले ही, खैर तो हमारा राइट आंसर चिश्ती हो जाएगा। इनकी ये पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समय राजस्थान में आते हैं और अजमेर में ये रहते हैं और अजमेर में ही इनकी दरगाह भी बनाई जाती है वैसे। तो चलिए दोस्तों कल की क्वेश्चन की बात करते हैं। कल आपसे क्वेश्चन किया था कि राजस्थान का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो केवल देवघना पक्षी विहार है, ठीक है प्यारे दोस्तों। यहाँ पे जिस प्रकार से आप सभी का उत्तर जो था वो इस टाइप से था। यहाँ पे सबसे पहले सचिन पायलट साहब के फैन सबसे फर्स्ट में पवीन कालिया जी, चेतन चेतना चौहान आरजे क्लासेज, पूजा सैनी 2022, देशराज गुर्जर, जय माता दी enterprises, Afsana Khan, Tina Rathore, Jaspal Singh B R A Brar और संगीता परिहार। आप सभी को दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। आप ऐसे ही प्रगति करते रहें। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक्टिव रहेंगे तभी प्रगति होगी, एक्टिव नहीं रहेंगे किसी भी चीज़ में, चाहे अपनी पढ़ाई हो, चाहे कोई लिस्ट हो, चाहे जो अपना कोई काम हो पर्सनल, ठीक है, तो उसमें एक्टिव रहेंगे तभी काम बन पाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए आप सभी को मैं आज का क्वेश्चन देता हूँ। मैंने आज काफ़ी वैसे भी टाइम लिया आपका। आज का महत्वपूर्ण प्रश्न ये है कि राजस्थान का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है, उसका नाम आपको बताना है। यहाँ पे आपको ये उम्मीद नहीं थी कि आज क्वेश्चन ऐसा ही आएगा, इतना सिंपल क्वेश्चन आएगा, नहीं थी ना उम्मीद, कोई बात नहीं, लेकिन इसका जवाब आपको बताना होगा। और जो मेरे भाई बहनें बाद में क्लास को देखते हैं वो कमेंट नहीं करते हैं, फिर भी आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप क्लास को देखने के बाद भी अपना अपने मतलब चार सेकंड, अपने कीमती चार सेकंड निकाल दिया करो यार कमेंट करने में। और कमेंट जब पढ़ता हूँ ना, रियल बता रहा हूँ, बड़ा खुश होता हूँ मैं कि रियल में आपने कमेंट किया है, अपना अपना कीमती समय निकाला है। सबके समय, सबका समय कीमती होता है, है ना। मैं अब मॉर्निंग की क्लास देता हूँ, उसमें क्या है, मुझे वही मेहनत करनी पड़ रही, लेकिन आ, उतनी ऑडियंस नहीं देखती, फिर भी मैं आपके लिए मेहनत करूँ। मेरा समय कीमती नहीं है क्या? है, तो I think आपको भी थोड़ा बहुत कमेंट करके मेरा मनोबल बढ़ाना चाहिए, I think ये होना चाहिए। अगर नहीं भी करो तो खैर कोई बात नहीं, लेकिन करने चाहिए मेरे ख्याल से। तो चलिए दोस्तों, आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम। और अगर आप लोग RAJASTHAN CLASSES की वेबसाइट विजिट नहीं करते हैं तो गलत बात है, क्योंकि आपको वहाँ पे कंटेंट बिल्कुल फ्री ऑफ चार्ज, अ, दिया जाता है। वैसे कल आपके लिए कंटेंट दिया जाएगा, आपको कल कंप्यूटर के 100 क्वेश्चन में pdf दूंगा, 100 क्वेश्चन की कंप्यूटर की, तो आप लोग ज़रूर पढ़ना, उसको डाउनलोड करना और अपने कंप्यूटर एग्ज़ाम, अपने हाँ इस एग्ज़ाम के लिए ज़रूर है जो उसको, अ, कंप्यूटर क्या सॉरी कांस्टेबल एग्ज़ाम के लिए ज़रूर उसको फॉलो करना। तो चलिए दोस्तों, आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया।